नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनन्या बेदी, लेकर आई हूं देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरें बिना किसी लाग लपेट के। अगले 60 मिनट आप बस बने रहिए मेरे साथ, आंख कान खोल के। आंख कान खोल के में सबसे पहले बात करेंगे यूपी के बागपत से बलगम जिहाद पर। India News साफ आपको स्पेशल रिपोर्ट दिखाने जा रहा है। हमारे सहयोगी आयुष उस टीबी अस्पताल पहुंचे जहां आरोप लगा कि वहां के deputy CMO यशवीर सिंह और उनके परिवार को खाने में टीबी का बैक्टीरिया देकर मारने की साजिश की गई। आरोप है कि साजिश उनके विभाग में काम करने वाले मुशीर अहमद और जब्बार खान ने रची। बताया गया कि टीबी hospital के कर्मचारी मुशीर अहमद और जब्बार खान ड्यूटी पर आए दिन गैर हाजिर रहते थे। इस पर जब deputy CMO यशवीर सिंह ने उन्हें नोटिस दिया तो दोनों ने मरीजों के थूक और बलगम से टीबी के बैक्टीरिया निकालकर यशवीर सिंह के पूरे परिवार को मारने की साजिश रच डाली, क्योंकि जब्बार खान और मुशीर अहमद वहां लैब टैक्नीशियन थे, इसीलिए उन्हें पता था कि बलगम से बैक्टीरिया कैसे निकाला जाता है, कैसे बैक्टीरिया को स्टोर किया जाता है। लेकिन उनकी बातचीत लीक हो गई और पूरी साजिश सामने आ गई। अब पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच तेज कर दी है। सहयोगी आयुष की ये रिपोर्ट देखिए।
हमारे भारत देश में डॉक्टर्स का एक अलग महत्व है। डॉक्टर्स को सम्मान की नज़र से देखा जाता है, डॉक्टर को भगवान का दूसरा रूप कहा जाता है और यहाँ तक ये बात कह दी जाती है कि जब इंसान का हर जगह से भरोसा उठ जाए उसके बाद भी सिर्फ एक डॉक्टर होता है जो इंसान को मौत के मुंह से बाहर खींच कर ले आता है। लेकिन जब डॉक्टर स्टाफ में ही ऐसी घटनाएं होने लगे तो हो सकता है कि इंसान का अब अस्पतालों से भी भरोसा उठना शुरू हो जाए। ऐसी एक घटना उत्तर प्रदेश के बागपत जिले से सामने आई है, जहां पर अस्पताल के दो कर्मचारियों ने अस्पताल के ही deputy CMO को एक ऐसे तरीके से मारने की साजिश रची कि किसी को भी इस चीज की भनक ना लगे। उन्होंने क्या किया है, पूरा मामला आपको सिलसिलेवार तरीके से बताते हैं। इस वक्त उसी अस्पताल में हम मौजूद हैं। ये वो टीबी वार्ड है। अपने वीडियो जर्नलिस्ट से कहूंगा एक बार उस दीवार पर दिखाएं इस चीज के लिए कि देखिए टीबी की दवाइयां और बलगम की जांच यहां पर की जाती है। ये हम इसीलिए दिखा रहे हैं क्योंकि ये टीबी और ये टीबी का बलगम आने वाले ही इस रिपोर्ट में अपने आप में कैसे एक बड़ी भूमिका निभाएगा वो साफ और स्पष्ट यहां पर आपको नजर आने वाला है। देखिए, बागपत का जिला अस्पताल है, बहुत बड़ा अस्पताल है, यहां पर अलग-अलग बीमारियों की जांच होती है। ये टीबी वार्ड है जिसके अंदर हम मौजूद हैं और यहां के दो कर्मचारी एक ऐसी साजिश रचते हैं अपने ही सीएमओ के खिलाफ, और सिर्फ सीएमओ नहीं बल्कि उनके पूरे परिवार के खिलाफ कि किसी को इस पूरी साजिश की भनक ना लगे। वो लोग क्या करते हैं, एक फोर्थ क्लास एम्प्लॉय के पास जाते हैं जो डॉक्टर का खाना लाने की जिम्मेदार था। उसको कहते हैं कि डॉक्टर के खाने में आप हाई ग्रेड टीबी मरीज का बलगम मिलाए और इसके अलावा और रासायनिक चीजें मिलाए, जिससे डॉक्टर एकाएक धीरे-धीरे बीमार पड़ने लगे, उनको हुई बीमारी उनके परिवार तक भी फैले और अगर वक्त पर किसी को इलाज नहीं मिल पाया तो दुर्भाग्यपूर्ण उनकी मृत्यु भी हो जाए। यही वो कमरा है। देखिए जब्बार खान, इस आदमी का नाम जरा गौर से देखिए और समझिए कि टीबी एचआईवी कोऑर्डिनेटर, इस व्यक्ति पर जिम्मेदारी थी कि जो टीबी मरीज यहां पर आते हैं उनके जो सैंपल का बलगम होता है उसकी जांच की जाए। लेकिन ये व्यक्ति क्या करता है, उस जांच के लिए आए सैंपल में से बलगम निकालकर एक व्यक्ति को देता है और डॉक्टर के खाने में मिलाने का दबाव उसके ऊपर बनाता है ताकि डॉक्टर के शरीर में किसी तरीके से टीबी का ये बैक्टीरिया पहुंच सके, डॉक्टर के परिवार तक ये बैक्टीरिया पहुंच सके और उसके बाद पूरा परिवार ही इस गंभीर बीमारी से ग्रसित हो जाए। और इसके लिए वो कोई आम बैक्टीरिया नहीं चुनता, एक ऐसा TB MDR multi drug resistance, यानी जिस पर दवाइयों का असर होना भी लगभग बंद हो जाता है, ऐसे टीबी के वायरस को वो चुनता है, ऐसे रासायनिक पदार्थ को वो चुनता है ताकि डॉक्टर पर एक ऐसा हमला कर सके जिससे जो वार है वो एकदम सटीक हो। लेकिन इसमें वो अकेला नहीं होता, एक व्यक्ति और उसके साथ इस पूरी साजिश में शामिल होता है और उस व्यक्ति का नाम है मुशीर अहमद। ये उस व्यक्ति का कमरा है और इसका भी नाम आप ध्यान से देखिए, पढ़िए और समझिए कि आखिर कौन वो व्यक्ति है जिसने अपने ही सीएमओ के खिलाफ ये साजिश रची। बड़ी खबर इसीलिए है क्योंकि वो अस्पताल जहां पर लोग अपनी बीमारी का इलाज कराने आते हैं, वो अस्पताल जहां पर लोग तब जाते हैं जब उनके पास कहीं पर कोई आस नहीं बचती, वो डॉक्टर, वो चिकित्सक, वो स्वास्थ्यकर्मी जो इंसान को मौत के मुंह से खींचकर बाहर ले आते हैं, जब उनके ऊपर ऐसे संवेदनशील आरोप लगने लगे तो अपने आप में ये एक बड़ी खबर हो जाती है। deputy cmo ने इस पूरे मामले में एफआईआर दर्ज करवाई है, पुलिस मामले की जांच कर रही है। दोनों आरोपी फिलहाल फरार है, लेकिन पुलिस का यह कहना है कि दोनों को जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट हिमांशु नेगी के साथ मैं आयुष शर्मा, India News, Baghpat, यूपी।
अब पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज कर जांच तेज कर दी है।
डॉक्टर यशवीर सिंह, जिनके साथ ये पूरा घटनाक्रम हुआ, वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनके साथ जुड़ते हैं और क्या कुछ पूरी घटना हुई थी सिलसिलेवार तरीके से जानते हैं। डॉक्टर साहब, जो ये घटना आपके साथ हुई कितने दिन पुरानी है और कैसे आपको इसके बारे में पता चला था?
ये घटना पिछले हफ्ते की है और हमारा एक फोर्थ क्लास कर्मचारी है, उसने मुझे बताया आके कि सर मैं बड़ा परेशान हूँ और आप एक बहुत बड़ी साजिश के शिकार होने की तैयारी की जा रही है आपको। मैं क्या हुआ भाई? तो उसने मुझे बताया कि आप के जो हमारे एलटी और एचआईवी कोऑर्डिनेटर हैं वे दोनों मिलके आपको एमडीआर जो पेशेंट है उसका सैंपल जो उसका बलगम होता है उसको आपको खाने में देने की प्लानिंग कर रहे हैं।
एमडीआर पेशेंट्स क्या होता है सर?
ये टीबी की मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस पेशेंट होते हैं जिसपे हमारी कुछ दवाई असर नहीं करती है, वो पेशेंट होते हैं, उनका बलगम देने की तैयारी कर रहे थे।
मतलब सबसे खतरनाक स्तर का जो टीबी हो सकता था उस टीबी से आपकी बॉडी को इंजेक्ट करना चाह रहे थे,
ये कह सकते हैं आप। साथ ही साथ मेरे घर पे भी किसी तरह से वो भिजवाने की प्लानिंग थी कि मेरे बच्चे भी उस चीज़ को देखें और वो भी उसमें संक्रमित हो जाए उस चीज़ से। ये घटना थी। उसके बाद में मैंने इस घटना के बारे में सीएमओ साहब को अवगत कराया। उनकी जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो मेरे को उपलब्ध कराई गई। सीएमओ साहब को मैंने वो उपलब्ध करा दी। सीएमओ साहब ने उनको सुना और मुझे परमिशन दी कि आप इस पर अपना एफआईआर दर्ज कराएं। उसके बाद में मैंने उस पर एफआईआर दर्ज कराई। अब उसमें एफआईआर दर्ज हो चुकी है और पुलिस अपना अच्छे से काम कर रही है।
बिल्कुल, लेकिन सर बड़ा सवाल ये उठता है कि इतनी बड़ी साजिश और शायद अपने तरीके से ये एक पहली साजिश है हिंदुस्तान की जिसमें इतने कह सकते हैं कि दिमाग का इस्तेमाल किया गया, ये सोचा गया कि डॉक्टर को अगर हम किसी बीमारी से ग्रसित कर देंगे तो ये अनुमान लगाया जाएगा कि इलाज के दौरान इन्हें ऐसी बीमारी हो गई होगी। इसके पीछे का कारण जानना चाह रहे हैं कि आखिर ऐसा क्या कोई विवाद हुआ था, कोई कहासुनी हुई थी या किसी चीज़ को लेकर अनबन हुई थी जिसके बाद उन्होंने इतना बड़ा फैसला लिया?
कभी कोई अनबन नहीं हुई। इनमें से एक हमारा जो एलटी है, उस एलटी से तो मेरी कभी कोई बात ही नहीं हुई किसी भी तरीके से कि भाई वो मुझे, मैं उससे कोई बात हो जाए। और जहाँ तक दूसरे वाला जो हमारा टीबी एचआईवी कोऑर्डिनेटर है वो एमडीआर के पेशेंट देखता था, तो उससे फीडबैक लेता था मैं कितने भाई आपके पेशेंट हो गए, कितने पेशेंट नहीं हो गए, कितने पेशेंट चल रहे हैं और कितने पेशेंट गायब हो गए, किसकी, ये सब मेरा जो प्रोफाइल है, तो मुझे काम करना पड़ रहा है अपना। और उसी काम की वजह से आज मेरी टीबी में स्टेट में बहुत अच्छी रैंक है और मैं बहुत बढ़िया से टीबी का कार्यक्रम रन कर रहा हूँ बागपत में। और माननीय प्रधानमंत्री जी का जो गोल है कि 2025 तक हमें टीबी ख़त्म करनी है, उस पर हम काम कर रहे हैं।
इतनी बड़ी साजिश आपके खिलाफ, क्योंकि आप बता रहे हैं कि आपने काफ़ी अच्छा काम किया, जानते हुए ज़िले में अगर हम आपका काम देखें आपका काम भी बहुत बेहतरीन रहा है, लेकिन इसके बाद आपके ही स्टाफ के कुछ लोग होते हैं जो सिर्फ आपके ही नहीं बल्कि पूरे परिवार के खिलाफ साजिश करते हैं।
इस बारे में मैं बिल्कुल भी मुझे मैं खुद सुबह बहुत ही सरप्राइज्ड हूँ कि ऐसा क्यों हुआ है। मैं इसको खुद बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि इस चीज़ का मुझे भी पता लगे कि इस तरह से ये ऐसे आखिर हुआ क्यों है।
अच्छा सर, ये तो वो मामला था जो आपके संज्ञान में आ गया और भगवान की दया से आपको पता चल गया कि ऐसी साजिश आपके खिलाफ हो रही है, लेकिन क्या ऐसी भी कोई आशंका है कि इससे पहले भी उन्होंने कुछ ऐसा करने की कोशिश की हो जो आपको पता ना चला हो?
नहीं, इस बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता बिल्कुल भी। मुझे कभी इस तरह का फील ही नहीं हुआ कि भाई इस तरह की भी साजिश रच सकती है, मेरे दिमाग में कभी आया ही नहीं। और मुझे नहीं लगता ये किसी के दिमाग में आना भी चाहिए इस तरह की साजिश रच दी जाए कि अपने बॉस के खिलाफ ही साजिश रच दी जाए, और वो भी इस तरीके की साजिश की उसमें कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार हो जाए आदमी।
लेकिन ऐसा हो सकता है कि जैसे ये साजिश पकड़ में आई, क्या कभी कुछ ऐसा आपको शरीर में बदलाव लगा हो, कोई बीमारी ऐसी लगी हो, आपको ऐसा अनुभव हुआ हो कि शायद आपको कोई बीमारी हो रही है जिसकी जिसके हम ये संभावना लगा सकें कि पहले भी आप पर हमला करने की कोशिश की गई हो?
नहीं नहीं, वो इस तरह का अभी तक मुझे नहीं लगता कि इस तरह की कोई चीज़ मेरे शरीर में बदलाव हुआ हो। बाकी एक बार मैं इन्वेस्टिगेशन जरूर कराऊंगा अपने सारे के सारे जितने भी इन्वेस्टिगेशन होते हैं, और वो अभी क्योंकि विंडो पीरियड है, इसमें अभी तो कुछ आएगा नहीं किसी भी तरह से, अगर कुछ हुआ भी होगा तो कराऊंगा मैं उसको, देखेंगे फिर उसके बारे में। हाँ,
पुलिस में आपने शिकायत दर्ज कराई, पुलिस का क्या कहना है इस पूरे मामले में?
पुलिस बढ़िया से काम कर रही है, अपना जांच कर रही है, बढ़िया से काम कर रही है। उनको कल भी एक स्टेटमेंट जारी हुआ, मैं पेपर में पढ़ रहा था अभी, कि बहुत जल्द अरेस्ट कर लिया जाएगा उनको।
दोनों जो आरोपी हैं, दोनों आरोपी फिलहाल फरार हैं। क्या किसी से संपर्क करने की कोशिश हो पाई, किसी ने आपसे संपर्क किया हो?
बहुत सारे लोग होते हैं अलग-अलग तरह के, एक संपर्क करने के लिए, नहीं संपर्क करने के लिए, लेकिन जब पूरी साजिश का पता लगता है तो कोई संपर्क करने के लिए तैयार नहीं है कि इस तरह से कोई किसी को बख्शा जाए।
डॉक्टर यशवीर सिंह हमारे साथ मौजूद थे, deputy CMO, जिनके खिलाफ ये पूरी साजिश हुई है। जिस प्रकार से टीबी उनके खाने में मिलाकर उनको देने की कोशिश की गई एक टीबी पेशेंट के बलगम के द्वारा, ये साजिश सिर्फ उनके ही नहीं बल्कि पूरे परिवार के खिलाफ है। इतनी गंभीर बीमारी से उनकी हत्या करने की कोशिश स्टाफ के ही दो लोगों के द्वारा की गई। शायद भारत में ये पहला मामला होगा जिसमें इस प्रकार से जैविक तरीके से एक डॉक्टर को मारने की कोशिश की गई। वीडियो जर्नलिस्ट हिमांशु नेगी के साथ मैं आयुष शर्मा, India News, बागपत। बागपत जिले से एक ऐसी घटना सामने आ रही है जो प्रदेश में चल रहे हेल्थ केयर सिस्टम पर से भी आपका विश्वास डगमगा सकती है। वो डॉक्टर्स जिनको भगवान का अभिप्राय माना जाता है, जिसको ये समझा जाता है कि जब कोई कुछ नहीं कर पाता उस वक्त डॉक्टर्स, ये हेल्थ केयर वर्कर्स भी हमें मौत के मुंह से बाहर लेकर आ जाते हैं। लेकिन इन्हीं हेल्थ केयर वर्कर्स के बीच में एक ऐसी चीज़, एक ऐसी शर्मनाक घटना सामने आई है जिसने कई बड़े सवाल खड़े कर दिए। ये मामला है बागपत के एक अस्पताल से, जहां पर deputy CMO को एक ऐसा वायरस देने की कोशिश की गई, एक ऐसा बैक्टीरिया देने की कोशिश की गई जो सिर्फ उनको ही नहीं बल्कि उनके पूरे परिवार को संक्रमित कर सकता था और अगर ये संक्रमण फैल जाता तो हो सकता है उनकी या उनके परिवार में से किसी की मृत्यु भी हो सकती थी। ये बैक्टीरिया था टीबी का, और कोई साधारण टीबी नहीं, हाई ग्रेड टीबी के बैक्टीरिया को उनके खाने में मिलाने की एक साजिश रची गई। ये साजिश रचने वाले कहीं बाहर से नहीं आए थे, ये वही लोग थे जो उस अस्पताल के कर्मचारी थे, जो कई सालों से उस अस्पताल में काम कर रहे थे और उसी deputy CMO को उन्होंने ये बैक्टीरिया, ये वायरस देने की कोशिश करी जो कई सालों से उस अस्पताल का deputy CMO है। ये जो पूरा मामला है ये है बागपत कोतवाली का। इस पूरे मामले में जब पुलिस से हमने बातचीत करने की कोशिश की है तो पुलिस ने कोई भी जवाब देने से फिलहाल मना कर दिया। आपको बता दें कि कई घंटे बीत चुके हैं, लगभग तीन दिन के आसपास इस पूरी वारदात को हो चुके हैं जब से ये एफआईआर दर्ज हुई है, लेकिन अभी तक जो दोनों आरोपी थे वो दोनों फिलहाल पुलिस की पहुंच से बाहर है। आखिर वो लोग कहां हैं, ये बड़ा सवाल उठता है, और पुलिस आखिर क्या कर रही है ये दूसरा बड़ा सवाल है, क्योंकि इस हादसे में गनीमत ये रही कि सीएमओ ने वो खाना नहीं खाया। बताया ये भी जा रहा है कि खाने में कुछ मिलाया ही नहीं गया था। उससे पहले ही उस व्यक्ति ने सीएम, deputy CMO को सारी सच्चाई बता दी इस पूरे मामले की और वो लोग इस पूरे घटनाक्रम से बच गए। लेकिन वो दो लोग अभी भी फरार है। कहाँ है वो दो लोग, क्या प्लानिंग कर रहे हैं, क्या इसके पीछे की पूरी साजिश है, आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया, ये तब पता चलेगा जब पुलिस के द्वारा उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा। पुलिस जब पूछताछ करेगी तभी आखिर पता चलेगा कि आखिर पूरी रंजिश ये क्यों रची गई थी, इसके पीछे का कारण क्या था। वीडियो जर्नलिस्ट हिमांशु नेगी के साथ मैं आयुष शर्मा, India News, Baghpat, यूपी।
और वहीं बागपत के सीएमओ टी लाल ने पूरे मामले पर सख्त एक्शन की बात कही है, सुनिए।
बागपत के जिस जिला अस्पताल में ये पूरी घटना हुई, जहां पर हम देख पा रहे थे कि किस प्रकार से एक डॉक्टर के, और सिर्फ डॉक्टर ही नहीं बल्कि उनके पूरे परिवार के खिलाफ एक साजिश रची गई, एक तरीके से जैविक तरीके से मारने की कोशिश की गई अस्पताल के ही दो कर्मचारियों के द्वारा। इस पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए अस्पताल के सीएमओ डॉक्टर तीरथ लाल जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, जो ये पूरी घटना हुई थी, अपने आप में पहला मामला लग रहा है पूरे हिंदुस्तान का जहाँ एक डॉक्टर और उनके परिवार के खिलाफ ऐसे साजिश रची गई। इस पूरे मामले की जानकारी आप लोगों को कैसे मिली और अभी तक क्या कुछ कार्रवाई इस पे अस्पताल की तरफ से की गई है?
देखिए, सात तारीख को हमारे संज्ञान में आया एक ऑडियो क्लिप के माध्यम से कि हमारे जो टीबी के नोडल हैं डॉक्टर यशवीर यशवीर सिंह deputy CMO हैं, उन्हीं के अधीन अधीन जो है संविदा पे दो कर्मचारी, आ, एक जब्बार हैं और एक जो है मुशीर करके हैं, जो संविदा कर्मचारी हैं। और ऑफिस में ही एक सफाई कर्मचारी है, उसी के मोबाइल पे आपस में बातचीत करते हुए ये ऑडियो जो है संज्ञान में आया है, जिसमें ये इस तरह की बातें हो रही हैं सैंपलिंग की कि सैंपल मिला के दे दो किसी चीज़ में डालने का, जो एमडीआर के पेशेंट होते हैं टीबी के मरीज का जो है हमारी लैब है वहाँ पे, तो सैंपल आते रहते हैं जिसमें टीबी के बैक्टीरिया वगैरह होते हैं। तो इस तरह का कुछ बातें संज्ञान में आई ऑडियो क्लिप के माध्यम से, जिसके क्रम में डॉक्टर एसबीर सिंह जो नोडल हैं उनके द्वारा एफआईआर कराई जा चुकी है और मेरे द्वारा जो है एक टीम का गठन कर दिया गया है, तीन सदस्यीय जांच समिति का गठन कर दिया गया है। अब वो एक सप्ताह में अपनी जांच रिपोर्ट देंगे, फिर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
आपने सर जांच का टीम के गठन कर दिया है, एक हफ्ता लगेगा टीम को, लेकिन सवाल एक जो सबसे बड़ा खड़ा हो रहा है वो ये कि आखिर ये पूरी साजिश क्यों रची गई, क्या कारण हो सकता है इसके पीछे? क्या जिन डॉक्टर साहब के साथ ये पूरा वाक्य हुआ उनकी तरफ से कभी उन दोनों कर्मचारियों के खिलाफ कोई एक्शन लिया गया हो, कोई नोटिस जारी किया गया हो, या कोई ऐसी आपसी विवाद हुआ हो जिसको लेकर इतनी बड़ी घटना को अंजाम देने के बारे में उन्होंने सोचा?
देखिए, ये तो जांच का विषय है, अभी इस तरह का कोई बात हमारे संज्ञान में नहीं है, जांच होने के बाद ही पता चल पाएगा।
बैकग्राउंड सर ऐसे केसेस में बड़ा इंपॉर्टेंट होता है ये जानना कि आखिर जो वो दो कर्मचारी थे उनका बैकग्राउंड क्या रहा, जो डॉक्टर थे जिनके साथ हुआ उनका बैकग्राउंड क्यों रहा, क्योंकि एक अक्सर कहावत होती है कि जब धुआं दिखता है तो इसका मतलब कहीं तो आग लगी है। क्या कारण हो सकता है, कुछ ऐसा पता चला हो उनके, चाहे वो जो अक्यूज है उनके ही बैकग्राउंड के बारे में कुछ पता चला हो ऐसा?
देखिए, मैं अभी यहाँ 20 जुलाई को ज्वाइन किया हूँ, तो मैं एकदम नया हूँ इस जनपद के लिए, तो इस तरह का भी कोई हमारे संज्ञान में कोई बैकग्राउंड हमारी जानकारी में नहीं है।
बागपत में अस्पताल कर्मचारियों पर बीमार टीबी मरीज का सैंपल deputy CMO के खाने में मिलाने की कोशिश करने के आरोप पर उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा है कि पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है, मामले की जांच की जा रही है, दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
बागपत की घटना की जानकारी हमें मिली है, उसमें पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है, पूरे मामले की जांच की जा रही है और जो भी दोषी होगा कड़ी कार्रवाई होगी। बागपत की घटना की जानकारी हमें मिली है, उसमें पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है, पूरे मामले की जांच की जा रही है और जो भी दोषी होगा कड़ी कार्रवाई होगी।